So hello everyone, welcome to BMRD Investing. आज हम बात करने जा रहे हैं कि Angel Broking से Zerodha के अकाउंट में शेयर कैसे Transfer करें या आप किसी भी दूसरे अपने अनदर Demat Account में शेयर कैसे Transfer करें। जैसा कि हमने फर्स्ट वीडियो में यहाँ बात करी थी Angel Broking से शेयर Zerodha के Demat Account में कैसे Transfer करें, how to share transfer from Angel Broking to Zerodha Demat account part one. हमने पार्ट वन में बात करी थी कि आपको कैसे ऐड ए बेनिफिशरी करना है एंड इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको अपने शेयर कैसे Transfer करने हैं। तो आपको यहाँ मोर पर जाना है। मोर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ जाना है ऑनलाइन DIS पर। ऑनलाइन DIS पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप की विंडो ओपन होगी। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जैसे यहाँ पर सेशन एक्सपायर लिखा हुआ आता है, please close the page and try again, तो आपको क्या करना है, एक बार लॉग आउट करके फिर लॉगिन करना है या फिर आप F5 करके पेज को रिफ्रेश कर सकते हैं। अगर मान लीजिए बार बार आपका पेज वही आता है तो आपको फिर लॉग आउट करके लॉगिन करना चाहिए। तो अब हम यहाँ चलेंगे ऑफ मार्केट पे, क्योंकि हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी ऐड अ बेनिफिशरी की। आपको होल्डिंग किसी अनदर अकाउंट में Transfer करने के लिए पहले आपको ऐड अ बेनिफिशरी करना है, फिर आपको वर्क करना है ऑफ मार्केट पर। तो हम यहाँ ऑफ मार्केट पर क्लिक करेंगे। ऑफ मार्केट पर क्लिक करने के बाद ये पूछेगा कि आपको शेयर कहाँ से Transfer करने हैं, CDSL से करने हैं या NSDL से। जैसा हमारा एंजल का अकाउंट CDSL में है तो हम यहाँ CDSL पर क्लिक कर देंगे। तो आपके सामने इस टाइप की विंडो ओपन हो चुकी है एंड यहाँ मैं यहाँ पर टारगेट आईडी पर क्लिक करूँगा तो ये मेरी टारगेट आईडी आ जाएगी एंड यहाँ पर मेरा Zerodha का नेम आ जाएगा एंड यहाँ टारगेट क्लाइंट आईडी पर मैं अपनी टारगेट क्लाइंट आईडी Zerodha की जान डाल दूंगा। जैसा कि मैं अपने पर्सनली Demat Account में Share Transfer कर रहा हूँ तो यहाँ पर आएगा Transfer टू ऑन अकाउंट, ठीक है, यहाँ पर आएगा Transfer टू ऑन अकाउंट क्योंकि मैं अपने ऑन अकाउंट से Transfer कर रहा हूँ। एंड उसके बाद फिर मैं आ, मेरे सामने इतनी होल्डिंग शो हो रही है तो मैं एग्जांपल के लिए एक रिलायंस कम्युनिकेशन के शेयर पर यहाँ पर टिक करूँगा एंड यहाँ आएगा you want to add another instruction please click okay to add. अगर मान लो आपको एक ट्रांजैक्शन ऐड करना है तो आप एक पे एक पर क्लिक कर सकते हैं, या अगर आप एक से ज़्यादा Transfer करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर और पर भी क्लिक कर सकते हैं। एंड अगर आप सिंगल ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो आपको यहाँ एक रिमूव करनी पड़ेगी जो ये लाइन आपके सामने आ रही है। तो फिर हम इसको कर देंगे सेव। आपको सेव करने के बाद आपको एक और चीज़ ये याद रखनी है कि आपको अपना पॉपअप अलाउ करना है। तो आप अपना पॉपअप कैसे अलाउ करेंगे, आपको यहाँ जाना है गूगल की सेटिंग पर। गूगल की सेटिंग पर जाने के बाद आपके सामने इस टाइप का पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर पॉपअप अलाउ करना है। तो यहाँ पर हाँ, मैं आपको पॉपअप अलाउ पर बाद में लेके चलूँगा क्योंकि मैंने पॉपअप अलाउ पहले कर दिया। तो फिर आपके सामने वेबसाइट आएगी angel back office dot com से action perform successfully, further C D S L T pin window will open in another window and you need to put pin for C D S L approval. तो अगर आप Share Transfer करना चाहते हैं तो आपको यहाँ टी पिन डालना पड़ेगा। टी पिन आपका शेयर सेल करने के टाइम पर एंटर किया जाता है, लेकिन आप यहाँ पर जब भी Share Transfer करेंगे तो आप C D S L T pin के थ्रू ही Share Transfer करेंगे। तो आपके सामने ये इस टाइप की विंडो ओपन होकर आ जाएगी एंड आपको यहाँ अपना टी पिन एंटर कर देना है और ये आपके सामने ये वाली डिटेल यहाँ आ जाएगी कि आप कौन से Share Transfer करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ एंटर टी पिन में अपना टी पिन डाल दूंगा एंड मैं यहाँ इसको कर दूंगा वेरीफाई। वेरीफाई करने के बाद जो मेरी होल्डिंग है, जो मैं ये शेयर चाह रहा हूँ, वो मेरे Share Transfer हो जाएंगे। एंड ये आ गया action perform successfully, further check transaction log report. इसको मैं ओके कर दूंगा एंड ओके करने के बाद मैं यहाँ से फिर आऊँगा यहाँ पर, फिर मेरे को फिर यहाँ जाना है ऑनलाइन DIS पे। अब मुझे अपना स्टेटस देखना है कि मेरे जो होल्डिंग मैंने सेलेक्ट करी थी आरकॉम की, वो मेरी ट्रांसफ़र हुई है या नहीं हुई है। तो फिर मैं यहाँ जाऊँगा ट्रांजैक्शन लॉग पर। ट्रांजैक्शन लॉग पर जैसा कि आज की डेट में हम Transfer कर रहे हैं तो from date to third December two thousand twenty to third December two thousand twenty and यहाँ मैं व्यू पर क्लिक कर दूंगा। एंड व्यू पर क्लिक करने के बाद जैसा कि मेरे और भी ट्रांजैक्शन पहले के रिजेक्ट हुए थे एंड अब जो ट्रांजैक्शन मैंने फाइनली करा है उस पर आ गया accepted at C D S L for pre E D I S, यानी कि आपने जो अपनी रिक्वेस्ट रेज करी थी Share Transfer की, उसको CDSL ने एक्सेप्ट कर लिया है एंड आपके Share Transfer हो जाएंगे। अगर इनके Share Transfer होने में कोई दिक्कत आती है तो मेरे ब्रोकर के द्वारा मेरे पास चार बजे के बाद यानी मार्केट आवर्स के बाद मेरे पास कॉल आ जाएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आप अपने शेयर Angel Broking के पोर्टल से जाकर किसी भी अपने other Demat Account में Transfer कर सकते हैं। और कुछ क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो लाइक ज़रूर करें एंड चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एंड अब हम चलते हैं पॉपअप वाली बात पे। तो अगर आप पॉपअप अपना अलाउ नहीं करेंगे तो आपको यहाँ पर दिक्कत आएगी क्योंकि आपके सामने CDSL T pin वाली वेबसाइट नहीं खुलेगी। तो आपको पॉपअप को अलाउ करने के लिए आपको यहाँ गूगल की सेटिंग पर आना पड़ेगा एंड सेटिंग पर आने के बाद आपको यहाँ आना है साइट सेटिंग पर। साइट सेटिंग पर आने के बाद जैसे आप देख।